आखिर क्या है Chandrayaan three mission? Chandrayaan three mission के ज़रिए isro चाँद की स्टडी करना चाहता है। इसके लिए 2008 में चंद्रयान वन और 2019 में चंद्रयान टू के नाम से मिशन लॉन्च किया जा चुका है। 14 जुलाई 2023 को Chandrayaan 3 mission lonch kiya gaya था। चंद्रयान 3 के लॉन्च होने के समय दोपहर के ढाई बजे था। चंद्रयान 3 को 40 दिन बाद चाँद पर लैंड होना था। चंद्रयान 3 23 अगस्त 2023 को शाम छह बज के चार मिनट पर चाँद पर सफलतापूर्वक लैंड हुआ। भारत विश्व का पहला देश बन गया जिसने चाँद के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग की। चंद्रयान 3 को लॉन्च करने में 615 करोड़ रुपए का खर्चा आया था। जब उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन isro की स्थापना की गई थी तो इसका प्राथमिक लक्ष्य काफ़ी सरल था। तूफानों की भविष्यवाणी करने, बाढ़ को कम करने के लिए उपग्रहों की डिज़ाइन लॉन्च करना था। अब अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रयान 3 के चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास उतरने वाला पहला अंतरिक्ष मिशन बनने के बाद इतिहास रच दिया है। आखिर क्या है चंद्रयान 3 का मकसद? चंद्रयान 3 का मकसद लैंडर मॉड्यूल से रोवर चंद्रमा की सतह पर आएगा और वह isro को जानकारी देगा।